अब अनियंत्रित रिक्शा चालकों पर कार्रवाई होगी। RTO के रडार पर रिक्शा चालक आ गए हैं। क्षेत्रीय परिवहन विभाग ने अपनी कार्रवाई से ऐसा सवाल उठाने वाले नासिक के लोगों को जवाब दिया है। क्षेत्रीय परिवहन विभाग ने सोमवार से नासिक शहर में हड़ताल अभियान शुरू कर दिया है, जिसमें रिक्शा के दस्तावेज, लाइसेंस और चालक की वर्दी के साथ साथ रिक्शा की स्थिति जैसे तमाम पहलुओं की जाँच की जा रही है। RTO विभाग की एक विशेष टीम नासिक के विभिन्न क्षेत्रों में निरीक्षण कर रही है। एक्सपायर हो चुके रिक्शे को सीधे जब्त किया जा रहा है। इसके अलावा अधिक यात्री वर्दी न पहनने, बकाया जुर्माना जैसे विभिन्न मामलों की जांच की जा रही है और उनसे कुल मिलाकर ढाई लाख का जुर्माना भी वसूला गया है। 40 रिक्शों की जांच की गई और 17 एक्सपायर रिक्शों को सीज किया गया है। यह अभियान शहर के विभिन्न हिस्सों में जारी रहेगा, इसलिए ओवरस्टेइंग और अनियंत्रित चालकों पर लगाम लगेगी। RTO के संज्ञान में आया कि नासिक शहर में कुछ रिक्शा चालकों ने अपनी मनमानी शुरू कर दी थी। नासिक के RTO की एक विशेष टीम ने सोमवार से अब तक 40 रिक्शों का निरीक्षण किया। शहर में RTO द्वारा ढाई लाख रुपए जुर्माना वसूलने की भी कार्रवाई शुरू हो चुकी है। शहर में जहां एक दिसंबर से मीटर से किराया वसूलने का निर्णय लिया गया, वहीं RTO ने इससे पहले ही रिक्शा चालकों की जांच कर रिक्शा चालकों को एक बहुत बड़ा झटका दिया है। दरअसल सरकार के नियम अनुसार ये कार्रवाई अभी भी जारी रहेगी। लिहाजा राहत की बात यह है कि पुराने रिक्शों का खतरनाक सफर टल जाएगा। Bureau report, metro Mumbai.